हेलो चिल्ड्रन, कैसे हैं आप सभी? चलो आज मैं आपको एक एक्टिविटी करने को देती हूँ, ठीक है? ये आप देख रहे हैं मेरे पास एक शीट है, प्लेन सी ड्राइंग शीट लाइक। आपकी एक्टिविटी का नाम क्या होगा? fruits name. करनी कैसे है आपने? जैसे आप देख रहे हैं मेरे पास किस चीज़ की पिक्चर है ये? पॉमग्रेनेट। पॉमग्रेनेट यानी अनार। तो ऐसे फ्रूट्स का एक चार्ट आता है पेरेंट्स मतलब मार्केट में, तो उसमें फ्रूट्स की ही जो पिक्चर्स है वो आपने कट करके आ, मतलब कि बच्चे को दे देनी है। उसके बाद जैसे बच्चा खुद पेस्ट करेगा तो इस तरह से उसको आ, पेस्ट करके मतलब गोंद वगैरह लगा के आपने दे देनी है, बच्चा खुद ही पेस्ट करेगा। क्या है ये? बच्चा कहेगा ये है अनार। और अनार को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? पॉमग्रेनेट। और बच्चा इसको खुद पेस्ट करेगा। इसी तरह आप देख सकते हैं मेरे पास कुछ पिक्चर्स हैं, है ना? जैसे ये स्ट्रॉबेरी की है, वाटरमेलन की है, लाइक मस्क मेलन, तो कुछ पिक्चर्स हैं। इसी तरह से आपके पास जो भी पिक्चर्स होंगी वो बच्चे से आपने यहाँ पर पेस्ट करवानी है, ठीक है? जो भी पिक्चर आप यहाँ पर बच्चे से पेस्ट करवाएंगे उसका नाम पूछना है, ये क्या है, व्हाट इज़ दिस, इंग्लिश में ही पूछना है। What is this? This is an apple. What is this? This is pomegranate. Pomegranate को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं? अनार। तो थोड़ी आपने पहचान करवानी है। फिर इसका टेस्ट कैसा होता है, मतलब खाने में कैसा होता है? तो लाइक अनार है तो वो मीठा होता है, है ना? तो ये मीठा होता है। ऑरेंज के पीछे चिपकाएंगे तो ऑरेंज कैसा होता है? थोड़ा खट्टा खट्टा सा होता है, लाइक, है ना? इस तरह से बच्चे को, और मतलब घर पे जब आप कोई फ्रूट लाते हैं तो जब आप उसको मतलब बच्चे को दिखाएंगे ना तो बच्चे को पता चल जाएगा कि ये एप्पल है। तो उसको कलर भी बताना है, पहचान भी करवानी है और टेस्ट भी बताना है, ठीक है? और मतलब बच्चे को जो है टेस्ट भी आ जाएगा जब आप घर पे लाते हैं ना, बेटा ये क्या है, व्हाट इज़ दिस, इंग्लिश में ही स्मॉल स्मॉल वर्ड्स इंग्लिश में ही आपने पूछना है, व्हाट इज़ दिस, बच्चा कहेगा दिस इज़ एन एप्पल मम्मा। तो एप्पल है, एप्पल को इंग्लिश में क्या, हिंदी में क्या बोलते हैं? सेब। अगर वो हिंदी में बोलेगा सेब है तो इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एप्पल। खा के बताओ कैसा है, अगर वो कहेगा मीठा है, उसको टेस्ट की पहचान मिल जाएगी ना, मीठा है, खट्टा है, तीखा है, और तीखी चीज़ की भी मतलब पहचान करवानी है, थोड़ा टेस्ट। <clears throat> उसके बाद जब आप, ठीक है, और ख़ुद ही करवाना है बच्चे से काम, मज़ा आएगा बच्चे को। और इसके अलावा आपने क्या करना है, बच्चे को जब आप टिफ़िन में कोई चीज़ पैक करके देते हैं तो उसको वो जो वेजिटेबल है उसका नाम पता हो, है ना? जैसे आ, भी आप पटैटो है, पटैटो की सब्ज़ी है, अच्छा फिर वो टेस्ट भी करेगा कि हाँ कैसी है कैसी नहीं है, टेस्ट करो बता ही देगा।
और कौन से कलर की है बताना है। उसको पता हो कि आज जैसे बच्चे लाते हैं ना टिफ़िन में तो आज मैं ये लाया हूँ, आज मैं वो लाया हूँ। जब बच्चे का टिफ़िन पैक करते तो बच्चे को पता हो, बताना है थोड़ा सा। एंड आपने स्मॉल स्मॉल चीज़ें इंग्लिश में यूज़ करनी है बच्चे के साथ, जैसे व्हाट आर यू डूइंग तो फिर जैसे आजकल मैंने स्टार्ट किया है तो व्हाट आर यू डूइंग बेटा? तो बच्चे बोलते हैं eating food watching TV sleeping playing small small words है ना? और जैसे जस्ट लाइक कि गो इनसाइड गो आउटसाइड ठीक है? कम here इस तरह से आपने स्मॉल स्मॉल वर्ड्स यूज़ करने हैं। बाथिंग यानी कि नहाना okay and brushing teeth drink milk बेटा। स्मॉल स्मॉल से वर्ड्स उसको अभी स्मॉल स्मॉल से वर्ड्स बताने हैं, उसके बाद वो धीरे धीरे सेंटेंसेस सीख जाएगा। अभी हम स्मॉल स्मॉल वर्ड्स ही यूज़ करेंगे, ठीक है? उसकी हिंदी भी हम धीरे धीरे बताएँगे तो इस तरह से आपने वो भी स्टार्ट करना है। और ये एक्टिविटी भी करनी है आपने। ये फ्रूट्स वाली एक्टिविटी में ये होगा कि बच्चा खुद करेगा तो उसको ध्यान रहेगा कि क्योंकि जो चीज़ बच्चा खुद करता है एक्टिविटी तो उसमें उसको ज़्यादा ध्यान रहता है। तो एक शीट <clears throat> ज़्यादा फ्रूट्स की पहचान करवानी होगी तो एक शीट हो जाएगी, फिर आप दूसरी शीट यूज़ कर सकते हैं, फिर उसको स्टेप कर सकते हैं। तो इस तरह से करवानी है। तो उसको फिर जब हो जाएगा तो ये कौन सा फ्रूट है, फिर उसका कलर इस तरह से आपने करवानी है, ठीक है। Thank you.